नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, आज मैं बताऊंगा खेती के साथ पॉपुलर उगाकर कैसे आप मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाइयों, कई सालों से यह देखा गया है कि कुछ किसान अपने खेतों की मेड़ों पर पॉपुलर की पेड़ लगा रहे हैं, जो कतार में खड़े हुए ऐसे लगता है जैसे खेतों की प्रहरी हो। आमतौर पर खेतों की मेड़ पर कुछ भी नहीं लगाया जाता, लेकिन आजकल कुछ किसान ऐसा करके इन पेड़ों से अलग आमदनी ले रहे हैं। पोपलर कम समय में तेज़ी से बढ़ने वाला पेड़ है। इसकी अच्छी नस्लें तकरीबन पाँच से आठ साल में तैयार हो जाती हैं। पोपलर की पौध एक साल में तकरीबन तीन से पाँच मीटर तक ऊंची हो जाती है। पोपलर जंगल की कमी को भी पूरा करते हुए लकड़ी उद्योग की भी मांग को पूरा करता है, साथ ही किसानों को भी फायदा देता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि पॉपुलर की लकड़ी का इस्तेमाल कहाँ का होता है। तो पोपलर की लकड़ी से दिया सलाई की तीली, प्लाईवुड, चम्मच, खेलों के कई तरह के सामान, फर्नीचर, पेंसिल वगैरह अनेक चीज़ें बनाई जाती हैं जो हमारी रोज़मर्रा की ज़रूरतें हैं। किसान भाइयों, आप पॉपुलर के पौधे कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं? तो पॉपुलर के पौधे के लिए किसान अपने नज़दीकी कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि विश्वविद्यालय, वन विभाग से संपर्क कर सकते हैं। वहाँ से आपको अच्छी नस्ल के पौधे मिलेंगी। इसके अलावा कुछ प्राइवेट नर्सरी भी पौध तैयार करके देती हैं, वहाँ से भी आप पौध खरीद सकते हैं। किसान भाई, अब बात करते हैं कि पौध लगाने का समय और अच्छी किस्मों के बारे में। तो पॉपुलर के पौध लगाने का सबसे अच्छा समय दिसंबर माह के आखिरी हफ्ते से फरवरी माह के आखिरी सप्ताह तक होता है। किसान भाई, पौधों की खरीद भरोसे की नर्सरी या कृषि संस्थानों से पौध विक्रय केंद्र से ही करें। सड़क पर चलते फिरते पौध बेचने वालों से न खरीदें, क्योंकि इनकी नस्ल के बारे में उनको भी सटीक जानकारी नहीं होती, इसलिए पौध की प्रजाति का भी पता होना जरूर चाहिए। पौध खरीदते समय खराब या बीमारी वाले पौधे न लें। अच्छी क्वालिटी वाले पौधे मान्यता प्राप्त जगह से ही लें। पहले से ज़मीन से निकाले गए पौधे न रोपें। पोपलर की प्रमुख किस्में हैं डी इकसठ, डी छाछठ, एल दो सौ सैंतालीस, एल एक सौ तिरालीस, एल एक सौ चौवन वगैरह हैं। इसके अलावा विमको के कृषि वैज्ञानिकों द्वारा विकसित की गई किस्मों में उदय, क्रांति, पोपलर बिहार, बिमको ए बाईस, बिमको ए सत्ताईस, बिमको बत्तीस, बिमको उनतालीस, बिमको उनचास, बिमको इक्यासी, बिमको तिरासी, बिमको एक सौ आठ, बिमको एक सौ नौ और बिमको एक सौ दस है।
अब बात करते हैं कि पॉपुलर लगाते समय कौन सी बातों का ध्यान देना चाहिए। तो किसान भाइयों, पॉपुलर की अच्छी पैदावार के लिए प्रति पौधा 20 से 25 वर्ग मीटर दूरी पर लगाएं। खेत की मेड़ों की बाउंड्री पर अकेली लाइंस में पौधे लगाने के लिए 3 मीटर की दूरी ठीक रहती है। बीमारियों से बचाव के लिए पौधे की निचली जड़ वाले 1 मीटर हिस्से को एमिसान छः के घोल में 15 से 20 मिनट डुबाकर उपचारित कर लेना चाहिए और दीमक से बचाव के लिए क्लोरपायरीफॉस 20 इसी दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। गड्ढों में भरी जाने वाली ऊपरी सतह की भुरभुरी और नमी वाली मिट्टी में 100 ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट, 2 से 3 किलोग्राम अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर की खाद मिलाकर गड्ढे में भर देनी चाहिए। पौधे रोपाई के तुरंत बाद सिंचाई कर देनी चाहिए। गर्मियों में सिंचाई 7 से 10 दिनों के अंतर पर और सर्दियों में सिंचाई 15 दिनों के अंतराल पर करनी चाहिए। तो किसान भाई, पॉपुलर के साथ दूसरी फसलें भी आप ले सकते हैं। पतझड़ का मौसम आने पर पॉपुलर से दिसंबर से मार्च महीने तक सारी पत्तियां झड़ जाती हैं और पेड़ बिना पत्तों का हो जाता है। इसलिए इस दौरान उसके नीचे गेहूं, जौ, बरसीम, सरसों, मिर्च, बैगन वगैरह की फसलें ली जा सकती हैं। कोशिश करें कि पेड़ के नीचे गिरे पत्तों को गेहूं जैसी फसल के पौधे के ऊपर से हटा कर अलग कर दे, वरना पत्तों के नीचे दबे हुए पौधे की बढ़वार नहीं हो पाएगी। इन पत्तों को बीन कर अलग एक गड्ढे में डालते रहें, फिर उन पत्तों को मिट्टी में दबा दें। उन पत्तों को खाद बन जाएगी। खरीफ मौसम में कुछ फसलें उगाई जा सकती हैं, जैसे 4 से 5 सालों तक पुराने पॉपुलर के नीचे छाया में पनपने वाले जैसे हल्दी, अदरक, पुदीना वगैरह आप उगाकर अतिरिक्त लाभ प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाई, पॉपुलर से जुड़ी जानकारी के लिए आप विमको लिमिटेड के जिला और नर्सरी अधिकारियों से संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने नज़दीकी जिला कार्यालय में पता कर सकते हैं या संबंधित जानकारी के लिए वीडियो में दिए गए एड्रेस और संपर्क नंबर से प्राप्त कर सकते हैं। आपको बीमको के बारे में बता दें, बीमको लिमिटेड तकरीबन 30 से 32 सालों से पोपलर की नई और तेज़ी से बढ़ने वाली प्रजातियों को तैयार कर रही है। यह उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब में कृषि वैज्ञानिकों की निगरानी में पौध तैयार करती है और किसानों को सही दाम पर पौध भी मुहैया कराती है। तो किसान भाइयों, हमें उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से जरूर लाभ प्राप्त होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और शेयर करिए, जिससे ये जानकारी दूसरे किसान भाइयों तक पहुंच सके। स्वस्थ रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय जवान जय किसान। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Pavan group of Agriculture को।